एक ज्वेलरी आपको अपने wholesaler से मिलेगी लगभग पाँच सौ रुपए की और उस पर आप अपना प्रॉफिट मार्जिन ऐड करके इजीली उसको सोशल मीडिया पे 1200-1300 रुपए के करीब बेच सकते हैं। अगर मैं आपके सारे एक्सपेंसेस को भी इंक्लूड करूं तो आपको हर एक सेल में लगभग पाँच सौ रुपए का प्रॉफिट होता है और एक दिन में आप इजीली आठ से दस कस्टमर्स को ज्वेलरी सेल कर सकते हैं। मतलब एक दिन का लगभग पाँच हजार रुपए तक के कमा सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं लक्षित सेठिया, आप देख रहे हैं social seller academy. इस वीडियो में मैं आप सभी को बताऊंगा कि कैसे आप अपने खुद का ज्वेलरी का online business चालू कर सकते हैं। सिर्फ यही नहीं, इस वीडियो में मैं आपको ऐसे wholesaler के बारे में बताऊंगा जिसके साथ जुड़ के आप अपने खुद का jewellery business स्टार्ट कर सकते हैं, घर से स्टार्ट कर सकते हैं, बिना कुछ इन्वेस्ट स्टार्ट कर सकते हैं। ये wholesaler आपको स्टर्लिंग सिल्वर ज्वेलरी प्रोवाइड करेंगे जिसको आप सोशल मीडिया में इजीली रीसेलिंग करके अपने खुद का online business क्रिएट कर सकते हैं। इस वीडियो को एंड तक के देखिए, कहीं पे भी स्किप मत कीजिए। लेकिन दोस्त रुको रुको, सबसे पहले हम जानते हैं कि आखिर ज्वेलरी ही क्यों। ज्वेलरी ऐसा प्रोडक्ट है जो कि बहुत छोटे साइज का होता है, जिसको online selling करना वाकई में बहुत आसान होता है। इसकी जो शिपिंग होती है ये काफी आसान होती है, इस पे मार्जिन्स बहुत अच्छी मिल जाती है और सबसे इंपॉर्टेंट चीज, ज्वेलरी की डिमांड इंडिया में बहुत ज़्यादा है। और इसीलिए आपने देखा होगा कि गोल्ड ज्वेलरीज को ऑनलाइन बेचना तो बहुत मुश्किल होता है क्योंकि उनका प्राइस बहुत ज़्यादा होता है, लेकिन silver jewelleries easily online sell हो जाती है क्योंकि उनका प्राइस भी कम होता है और वो अपने कस्टमर्स के लिए एक एसेट भी होते हैं। और इसीलिए दोस्तों सिल्वर ज्वेलरी एक बहुत ही प्रॉफिटेबल प्रोडक्ट है online selling करने के लिए। और कोई भी पर्सन इस वीडियो को देखने के बाद अपने खुद का सिल्वर ज्वेलरी का online business स्टार्ट कर सकता है। आपको कोई भी प्रायर नॉलेज की रिक्वायरमेंट नहीं है, आपको किसी भी तरीके की Investment की रिक्वायरमेंट नहीं है, आपको सिर्फ एक चीज चाहिए, आपको चाहिए एक अच्छा wholesaler जो आपको ज्वेलरीज की फोटोज दे ताकि आप ऑनलाइन सेल कर सके और जो भी आप कस्टमर से ऑर्डर लाएं आप वापस उस wholesaler को ऑर्डर दे दें और वो wholesaler आपके कस्टमर को डायरेक्ट उस प्रोडक्ट को शिप कर दे। इस चीज को बोलते हैं ज्वेलरी रीसेलिंग। और आज इस वीडियो में मैं आप सभी को एक ऐसे wholesaler के बारे में बताऊंगा जिनके साथ आप अपनी ज्वेलरी का business स्टार्ट कर सकते हैं, जो आपको प्रोवाइड करेंगे nine to five sterling silver jewellery, जिसको इजीली आप सोशल मीडिया में बेच के अच्छा खासा online business कर सकते हैं। तो आज जिस wholesaler के बारे में मैं आप सभी को बताने वाला हूं, इनकी ब्रांड का नाम है RANISHAA JEWELLERY, इनकी फाउंडर का नाम है दीवी प्रमुख वैश। ये बेसिकली बदायूं उत्तर प्रदेश से है। इन्होंने 2017 में अपने खुद का ज्वेलरी का online business चालू किया था और आज पूरे इंडिया से 5000 से ज़्यादा रीसेलर्स इनके साथ कनेक्टेड है। इनकी ज्वेलरी लेके अपने व्हाट्सएप पे, अपने Instagram पे, अपने सोशल मीडिया पे सेल कर रहे हैं। बहुत सारे ऐसे लोग भी हैं जो इनकी ज्वेलरी लेके अपने ecommerce वेबसाइट्स पे सेल कर रहे हैं। और तो और आप सभी को बताना चाहूँगा कि इनके साथ 380 से ज़्यादा ज्वेलरी दुकान वाले भी हैं जो इनसे प्रोडक्ट लेके अपने स्टोर पे सेल करते हैं। आप जानते होंगे दोस्तों, किसी भी wholesaler को हम फीचर करने से पहले उनको अच्छे से वेरीफाई करते हैं, उनके business को क्रॉस चेक करते हैं और उसके बाद ही उनको अपनी वीडियोस में फीचर करते हैं। इस वीडियो में मैं आपको इनके business के बारे में पूरी इंफॉर्मेशन बताऊंगा। सबसे पहले हम इनके प्रोडक्ट की डिटेल्स के बारे में समझते हैं।
ये specially nine to five sterling silver jewellery में डील करते हैं। ये खुद मैन्युफैक्चर भी करते हैं, इंपोर्ट भी करते हैं, डिजाइन इनकी खुद की क्रिएटेड होती है, एक्सक्लूसिव डिजाइन होती है। और सबसे अच्छी चीज़ है कि ये बहुत सारी कैटेगरीज में काम करते हैं। आप देख सकते हो इतनी सारी कैटेगरीज के प्रोडक्ट के ऊपर ये वर्क करते हैं और आपको ये सारी कैटेगरीज के प्रोडक्ट एक ही जगह पे मिल जाएंगे। इनके पास रिंग्स है, ईयर रिंग्स है, नेकलेस है, चेन सेट है, पेंडेंट्स है, ब्रेसलेट्स है, बैंगल्स है, मंगलसूत्र मिल जाएगा, टो रिंग मिल जाएगी, नोज पिन्स मिल जाएंगे आपको, एंकलेट मिल जाएंगी आपको। इनके पास इनफैक्ट सिल्वर वॉचेस भी मिल जाएगी। अब आप देख सकते हैं कुछ प्रोडक्ट में इनकी स्पेशलिटी है, जैसे ऑक्सीडाइज प्रोडक्ट्स है, कुंदन के प्रोडक्ट्स है, एंटीक प्रोडक्ट्स है, सीजेड स्टोन के प्रोडक्ट्स है, रोज गोल्ड है, गोल्ड पॉलिश वाले प्रोडक्ट्स हो गए, एनिमल प्रोडक्ट्स हो गए, टेम्पल वाले प्रोडक्ट्स हो गए, ट्रेडिशनल प्रोडक्ट्स हो गए, मॉडर्न और इंपोर्टेड प्रोडक्ट्स में भी इनकी बहुत सारी वैरायटीज है। एक चीज़ आप गौर करके देखना, कुछ इस तरीके की इनकी प्रोडक्ट की फोटोग्राफी होती है जो कि काफ़ी अच्छी फोटोग्राफी है। और ये फोटोग्राफी आप सोशल मीडिया पे शेयर करोगे तो आपके भी पास ज़्यादा कस्टमर्स आएंगे। इनफैक्ट मैं प्रोडक्ट में इनका प्राइस भी बताता हूँ, इनका प्राइस भी बहुत ज़्यादा कॉम्पिटिटिव है। अगर आप मार्केट प्राइस देखो और इनका प्राइस कंपेयर करोगे तो डेफिनेटली आपको यहाँ पे लोएस्ट होलसेल प्राइस मिल जाएगा। जो अच्छे होलसेलर्स होते हैं ना, वो अपने कंटेंट पे इन्वेस्ट करते हैं, अपनी फोटोग्राफी पे इन्वेस्ट करते हैं। और इन्होंने सिंपल फोटोग्राफी तो कराई ही है, इन्होंने अपने ज्वेलरी का सेलिब्रिटी फोटोशूट्स भी कराया है। आप देख सकते हैं इन्होंने उर्वशी रौतेला के साथ भी फोटोशूट करवाया है। अगर आपको इनकी फोटोग्राफी या कंटेंट को और अच्छे से देखना है तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि इनका Instagram प्रोफाइल एक बार ज़रूर जाके देखिए। लेकिन एक मिनट वापस आ जाओ, क्योंकि Instagram प्रोफाइल से पहले मैं इनकी एक्चुअल शॉप दिखाता हूं कि कैसी दिखती है। आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके की इनकी बहुत ही ब्यूटीफुल स्टोर है, जहां पे फिजिकली भी लोग इनके पास जाते हैं, ऑफलाइन भी इनकी काफ़ी अच्छी सेल्स होती है। सिर्फ इतना ही नहीं, बहुत सारे बड़े-बड़े एग्जीबिशंस होते हैं जहां पे आपको इनके आउटलेट्स भी दिख जाएंगे। अब दोस्तों एक कॉन्सेप्ट ना reselling business का बहुत सिंपल है कि आप अगर बड़े होलसेलर्स के साथ काम करेंगे तो आपका business भी बड़ा होगा, अच्छे होलसेलर्स के साथ काम करेंगे जो आपको अच्छी सर्विस प्रोवाइड करेंगे तो आप भी ज़्यादा अच्छी सर्विस अपने कस्टमर्स को दे पाएंगे। तो अब हम बात करते हैं कि कौन-कौन सी सर्विस ये आपको देंगे। इनके पास दोस्तों आपको व्हाइट लेबल में प्रोडक्ट मिलेगा, मतलब इनकी खुद की जो ब्रांड नेम है ये प्रोडक्ट पे कहीं पे भी नहीं रहेगी, तो एंड कस्टमर को पता नहीं चलेगा कि ये प्रोडक्ट इनकी तरफ से आया है। एंड कस्टमर को यही लगेगा कि रीसेलर ने प्रोडक्ट को डिलीवर किया है। तो ये कंप्लीटली व्हाइट लेबल में प्रोडक्ट देते हैं। आप देखिए कुछ इस तरीके की इनकी सिंपल और प्लेन पैकेजिंग होती है। सबसे बढ़िया बात यह है कि आप इनके साथ एक प्रोडक्ट भी बुक कर सकते हैं, आप बल्क ऑर्डर भी प्लेस कर सकते हैं। अगर आप बल्क ऑर्डर प्लेस करते हैं तो ऑफकोर्स आपको डिस्काउंट मिलता है, और अगर आपका कस्टमर आपको एक एक प्रोडक्ट का ऑर्डर दे रहा है तो भी आप इनको इजीली ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं। अच्छा, जैसे ही आप अपने कस्टमर का ऑर्डर इनके पास प्लेस करते हो, ये विद इन 24 आवर्स उस प्रोडक्ट को डिस्पैच कर देते हैं और आपको अपनी ट्रैकिंग आईडी मिल जाती है।
अब जैसे कि मैंने दिखाया, इनकी पैकेजिंग बहुत अच्छी होती है और एक बार डिस्पैच करने के पहले ये क्वालिटी अच्छे से चेक कर लेते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ दोस्तों, इनके पास आपको कैश ऑन डिलीवरी की सर्विस मिल जाएगी, लेकिन उसके लिए आपको एक एश्योरेंस अमाउंट पहले से पे करना पड़ेगा और उसके बाद इजीली आप अपने कैश ऑन डिलीवरी में ऑर्डर बुक कर सकते हो। अब और सर्विसेज के बारे में बताऊँ तो इनके पास आपको फास्ट शिपिंग मिल जाएगी, इंटरनेशनल शिपिंग मिल जाएगी, आपको रिटर्न एक्सचेंज की सर्विस मिल जाएगी, लेकिन रिटर्न एक्सचेंज के लिए आपको ट्वेंटी फोर आवर्स के अंदर इनके पास टिकट रेज करना पड़ेगा और आपको पार्सल ओपनिंग वीडियो दिखाना जरूरी होगा। अब इनके जो जो नए नए प्रोडक्ट्स आते हैं वो आपको इनके व्हाट्सएप के अपडेट्स में मिल जाएंगे, जो कुछ इस तरीके से इनकी ब्रॉडकास्ट लिस्ट चलती है। डेली बेसिस में ब्रॉडकास्ट लिस्ट को अपनी अपडेट करते हैं और इसी WhatsApp Number में अगर आपकी कोई भी क्वेरी है या फिर किसी भी प्रकार का सपोर्ट चाहिए तो आप इनको टेक्स्ट कर सकते हो। अब जल्दी से मैं आप सभी को इनका WhatsApp Number बता रहा हूं, तो इनका WhatsApp Number नोट डाउन कर लीजिए या फिर इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इनका WhatsApp Number है eight nine seven double nine three triple eight three. अब बात करते हैं कि इनसे जुड़ के business करने का प्रोसेस क्या है। आप सिंपली इनको व्हाट्सएप कीजिए, अपने business की डिटेल्स बताइए, बताइए कि आप रीसेलिंग करते हैं। अगर आपका Instagram पे पेज है तो आप अपना स्क्रीनशॉट भी इनको शेयर कर सकते हैं। ये बेसिकली आपको अपने ब्रॉडकास्ट लिस्ट पे ऐड करके रखेंगे। एक बार जब आप इनके ग्रुप या इनके ब्रॉडकास्ट लिस्ट पे ऐड हो जाओगे तो आपको डेली बेसिस पे अपडेट्स आने लगेंगे प्रोडक्ट के। अब आप इन प्रोडक्ट की इमेजेस को अपने सोशल मीडिया पे शेयर कर सकते हैं, अपने व्हाट्सएप पे शेयर कर सकते हैं, Instagram पे कर सकते हैं, जहां भी आपका कस्टमर बेस है आप वहां पे शेयर कर सकते हैं। और जो भी ये प्राइस देंगे आप उस पर अपनी मार्जिन ऐड करके आगे अपने कस्टमर को शेयर कर सकते हो। सपोज इन्होंने एक प्रोडक्ट का प्राइस पाँच सौ रुपये रखा है तो आप अपने हिसाब से उस प्रोडक्ट का प्राइस आठ सौ, नौ सौ, हज़ार रुपये, जितने भी प्राइस में आपको लगता है कि आप सेल कर सकते हैं उस प्राइस में रख के अपने कस्टमर के साथ शेयर कर सकते हैं। एक बार जब आप अपने प्रोडक्ट को कस्टमर को सेल कर लो तो जो भी फाइनल ऑर्डर है वो आप अपने फाइनल ग्रुप में डाल दो। ये ग्रुप क्रिएट करेंगे आपके साथ जिसमें आपको खाली फाइनल ऑर्डर्स डालना है। इसमें आपको उस प्रोडक्ट की पिक्चर डालना है, कस्टमर का एड्रेस डालना है और आपको अपना पेमेंट का स्क्रीनशॉट डालना है। और इसके बाद आपका एक ऑर्डर बुक हो जाएगा और विद इन ट्वेंटी फोर आवर्स आपको एक ट्रैकिंग लिंक भी मिल जाएगी। और उसके बाद ये उस प्रोडक्ट को अच्छे से व्हाइट लेबल में पैक करके डायरेक्टली उस कस्टमर को सेंड कर देंगे, डिलीवर कर देंगे। तो दोस्तों है ना ये business बिना कोई Investment का इजीली चालू करने वाला और प्रॉफिटेबल। तो अब दोस्तों आप सभी को पता चल चुका है कि आखिर ज्वेलरी कहाँ से लेना है, किस wholesaler से लेना है। अब मैं आपको बताता हूँ कि आखिर में ज्वेलरी को सेल कैसे करना है। अगर आपको बिल्कुल भी कोई एक्सपीरियंस नहीं है online selling का तो अब मैं आपको स्टेप बाय स्टेप चीज़ें बताता हूँ जिससे आप इजीली अपने खुद का ज्वेलरी का online business स्टार्ट कर सकते हैं। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, सबसे पहला प्रोसेस है वो होता है अपने खुद का ब्रांड क्रिएट करना। आप अगर अपने नाम से ज्वेलरी आसपास में अपने दोस्तों को, अपने फ्रेंड्स या फैमिली मेंबर्स में सेल करेंगे तो हो सकता है कि आपके जान पहचान के कुछ लोग खरीद लें, लेकिन उसके बाद आपकी आइडेंटिटी नहीं जा सकती। ब्रांड क्रिएट करने के लिए आपको सबसे पहले अपने खुद का लोगो बनाना पड़ता है, अपने खुद का ब्रांड नेम लिखना पड़ता है, एक खुद की ब्रांड की डिस्क्रिप्शन लिखना पड़ता है कि आखिर में आपकी ब्रांड क्या करती है, क्या सर्विस प्रोवाइड करती है। और उसके बाद हो सके तो जितने भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं आप वहाँ पे अपने खुद का अकाउंट बना लीजिए ताकि आपकी प्रेजेंस हर जगह रहे। Facebook में अपने खुद का पेज बना लीजिए, Instagram पे अपने खुद का अकाउंट बना लीजिए। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, व्हाट्सएप में अपने खुद के बहुत सारे ग्रुप्स बना लीजिए। याद रखिए, आपको जो सबसे पहली सेल्स आएगी वो आपके घर वालों से ही आएगी, लेकिन जैसे ही आपका business धीरे से डेवलप होता है, Instagram सबसे अच्छा प्लेटफॉर्म है ग्रो करने के लिए। Instagram पे कंटिन्यूअसली अच्छी अच्छी पोस्टिंग करते जाइए, लेकिन सिर्फ प्रोडक्ट ही मत पोस्ट कीजिए। प्रोडक्ट के अलावा भी जो रील्स होती है वो सबसे इंपॉर्टेंट होती है। आपको अपने होलसेलर्स की भी तरफ से बहुत सारी रील्स मिलेगी, वीडियोस मिलेगी। इनफैक्ट आप भी कुछ प्रोडक्ट मंगा के खुद ही रील्स शूट कर सकते हैं। और रील्स ऐसी चीज है जो अभी के टाइम पे बहुत ही ज्यादा वायरल हो रही है। तो आप खाली प्रोडक्ट ही नहीं, कंटेंट क्रिएट करके भी अपने Instagram पे ट्रैफिक ला सकते हो। अब जैसे ही आपका धीरे धीरे सोशल मीडिया पे business शुरू होता है, धीरे धीरे आपको फॉलोअर्स आने लगेंगे। अचानक से बहुत सारे नहीं आएंगे, लेकिन थोड़े थोड़े फॉलोअर्स आने लगेंगे। आपको दिन के एक एक दो दो ऑर्डर्स आना शुरू हो जाएंगे। उसके बाद आपको खुद की सोशल कॉमर्स Website बनाना है, ecommerce Website नहीं बनाना है। आपको पहले बनाना है social commerce website. Social commerce website और ecommerce Website पे क्या अंतर होता है वो भी बताता हूँ। सोशल कॉमर्स Website पे कस्टमर आता है, आपके पूरे प्रोडक्ट को, कैटलॉग को देखता है, वो पूरी Website की जैसी Website होती है। उस Website पे वो बेसिकली आपकी business का इन्फॉर्मेशन देखता है, आपके प्रोडक्ट्स के बारे में देखता है, और जो भी प्रोडक्ट पे वो इंटरेस्टेड है वो सीधा उस प्रोडक्ट से आपके व्हाट्सएप पे कनेक्ट हो जाता है। और एक्चुअल में सेलिंग व्हाट्सएप पे होती है। व्हाट्सएप पे सेल करना बहुत ईजी होता है क्योंकि व्हाट्सएप पे डायरेक्टली लोग आपसे इंटरेक्ट करते हैं। और आज की डेट में ऐसे बहुत सारे सॉफ्टवेयर, बहुत सारे टूल्स आ गए हैं जिससे आप व्हाट्सएप पे सेलिंग को काफी इजी बना सकते हो। आपको कस्टमर से डील करने के लिए मैनुअली टाइप नहीं करना पड़ता, आप ऑटोमेटेड मैसेज बना के रख सकते हो ताकि वो आपके कस्टमर को चले जाए और बेसिकली ऑटोमेशन के थ्रू आपकी Website से सेलिंग हो। अब दोस्तों आप free of cost social commerce website कुछ इस तरीके की बना सकते हैं सोशल सेलर से ही। नीचे मैं लिंक दिया हूं, हमारे खुद का एक सॉफ्टवेयर है, टूल है, जहां से आप इजीली साइन अप करके अपने खुद की एक Website क्रिएट कर सकते हैं, खुद का कस्टम डोमेन भी लगा सकते हैं और आपको समझ आ जाएगा कि कितने लोग आपकी Website पे आए हैं, कितने लोग आपसे व्हाट्सएप पे कनेक्ट हुए हैं। आपको उनकी पूरी इंफॉर्मेशन दिख जाएगी कि कितने बार उन्होंने इंक्वायरी क्रिएट की है। और एक बार आपको अपने कस्टमर के डेटाबेस मिलने के बाद आप इनको वापस रिकनेक्ट कर सकते हो, रीमार्केटिंग कर सकते हो और अपनी सेल्स को इंक्रीज कर सकते हो। तो जैसे कि मैं बोलता हूँ कि ये जो online business है ना, ये एकदम स्टेप वाइज होता है। पहले आप बेसिक सोशल मीडिया पे सेल करते हो, फिर आप सोशल कॉमर्स Website पे सेल करते हो, और जब आपको दिन में 100-200 से ज़्यादा कस्टमर्स आने लगे, जब आप व्हाट्सएप एपीआई पे भी ना मैनेज कर पाओ, उस केस में आप अपनी खुद की ecommerce Website बनाओ। उसके पहले तक के कंप्लीटली सोशल कॉमर्स Website पे अपने business को रखो, वहां से आपको ज़्यादा कस्टमर का रिस्पॉन्स आएगा। अगर आप डायरेक्ट ecommerce Website बनाओगे तो हो सकता है कि आपको उतना अच्छा रिस्पॉन्स ना आए। अगर मैं मार्केटिंग की बात करूं तो जैसे कि हमने गीवा का केस स्टडी पूरा कवर किया था और उसमें भी समझा था, सबसे इंपॉर्टेंट मार्केटिंग की टेक्निक होती है इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग। आप एक ऐसे इन्फ्लुएंसर के साथ कोलैबोरेट करो जिसको सारे लोग जानते हो, और एक बार उनसे वीडियो बनवाने के बाद आप उस वीडियो पे पेड एडवर्टीजमेंट करो, वहां से आपको सबसे अच्छा रिस्पॉन्स आएगा। उसके बाद धीरे धीरे जब आपका business ग्रो होता है, आपकी ब्रांड ग्रो होती है, तो आप परफॉर्मेंस मार्केटिंग पे पैसा इन्वेस्ट करते हो। मतलब Facebook एड्स, गूगल एडवर्टीजमेंट्स, जितने भी ऑनलाइन एडवर्टीजमेंट के चैनल होते हैं, आप वहां पे पैसा इन्वेस्ट करते हो और वहां से आपको बहुत सारी कस्टमर ऑडियंस आती है। अब jewellery business किस तरीके से स्टार्ट करते हैं, ग्रो करते हैं, इसके ऊपर हमने पूरी एक केस स्टडी बनाई है जीवा की।
जीवा एक बहुत ही पॉपुलर ज्वेलरी ब्रांड है, कैसे उस ब्रांड ने कहां कहां इन्वेस्ट करके अपने ब्रांड को ग्रो किया, उस वीडियो की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन पे डाल दिया हूं, आप जाके देख सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों इनकी खुद की Website भी है जो डायरेक्ट कस्टमर्स के लिए है, आप जाके देख सकते हैं। इनके Website में भी आपको इनका बहुत सारा कलेक्शन दिख जाएगा और बहुत जल्दी रीसेलर्स के लिए इनके खुद का मोबाइल एप्लीकेशन भी आने वाला है। तो जितने रीसेलर्स इनके अभी व्हाट्सएप पे इनके पास, वो धीरे से सारे रीसेलिंग ऐप में आ जाएंगे। I hope दोस्तों आप सभी को ये वीडियो अच्छी लगी होगी, वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर करना। अगर आप चाहते हो कि मैं इस तरीके की और वीडियोस बनाऊं होलसेलर्स के ऊपर तो प्लीज कमेंट करके हमें जरूर बताओ। और हाँ, अगर आप social seller academy में रेगुलरली आते हैं हमारी वीडियोस को देखने के लिए तो मैं आप सभी को बोलूंगा कि प्लीज सब्सक्राइब जरूर करें और वो रेड वाली बटन है उसको जरूर दबाएं ताकि मैं आप सभी के लिए इस तरीके की वीडियोस बनाता रहूँ। मिलते हैं अगली वीडियो में।